Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने Bit Manipulation के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 19 करने जा रहे हैं। देखो, Bit Manipulation जाए भाड़ में, पहले हम लोग अपना लॉजिक बिल्ड करेंगे, देखेंगे कि क्यों Bit Manipulation की तरफ हम लोग गए, क्यों बहुत लोगों के मन में आता होगा sliding window से क्यों नहीं बना सकते हैं, उसका भी हम लोग आंसर देंगे अभी, ठीक है। Leetcode नंबर 1371 है, मीडियम मार्क्ड है, बट अच्छे से समझाएँगे, काफ़ी ईजिली आप इसका कोड कर दोगे, ठीक है। ओके, और आप मेरा ये चैनल भी रेफ़र कर सकते हो if you want to know, know my life behind the scenes और कुछ motivation. Everyone has faced rejection, सभी लोग फेस करते हैं, मैंने भी फेस किया है। Only those win who stood up and kept moving, है ना, वही लोग जीतेंगे या जीत पाए हैं जो हमेशा मूव करते रहे आगे। अब आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। Find the longest substring containing vowels in even counts, ठीक है। Given the string S, return the size of the longest substring. एक स्ट्रिंग दे रखा है एस, आपको लॉन्गेस्ट सबस्ट्रिंग का लेंथ बताना है जिसमें वावल जो होंगे ना, जो भी वावल्स होंगे वो इवन नंबर में होने चाहिए, ठीक है। That is A E I O U must appear an even number of times. जैसे यहाँ पर देखो, इवन नंबर ऑफ टाइम्स आपको चाहिए, सबसे बड़ा सबस्ट्रिंग चाहिए जिसमें vowels even number of times आ रहे हैं। तो अगर मैं ध्यान दूँ तो यहाँ पर देखो L double E T C, ये एक सबस्ट्रिंग है जिसमें वावल देखो तो कौन है, इसमें वावल ई है और ये ई है, बाकी तो कॉन्सोनेंट्स हैं, तो हमें बस वावल से मतलब है। तो इसमें ध्यान दो, वावल जो है ई जो है वो दो बार आया है, है ना, इवन नंबर ऑफ टाइम्स। और इस सबस्ट्रिंग का लेंथ क्या है, 5 है। इससे बड़ा सबस्ट्रिंग आप नहीं ढूंढ पाओगे जिसमें सारे vowels even number of times हैं। आप कोशिश कर लो, जैसे मान लेते हैं आपने इसको किया तो देखते हैं, इसमें ई तो दो बार आ रहा है, और वावल कौन सा है इसमें, अच्छा ई इसमें 3 बार आ रहा है, तो ये तो गड़बड़ है, है ना, ऑड नंबर ऑफ टाइम्स में वावल चाहिए ही नहीं, ठीक है। तो ई दो बार करने के लिए आप ऐसे कर सकते हो, इसमें ई अब दो बार हो गया, ये ई है और ये ई है, इसमें लेकिन एक और वावल है, देखो ओ, बट ओ एक बार आया है, तो आप नहीं ढूंढ पाओगे। मैक्सिमम लेंथ आपको जो दिखेगा वो इस सबस्ट्रिंग का दिखेगा, ठीक है, जिसमें जो वावल है सिर्फ ई ही है और वो दो बार आया है, इवन नंबर ऑफ टाइम्स आया है, इसका लेंथ 5 है। यहाँ तक क्लियर है। तो सबसे बड़ा, अ, सवाल हमारे मन में यही आता है कि भाई sliding window लोग क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं, क्या प्रॉब्लम है sliding window में, ठीक है, क्यों फीजिबल नहीं है इस प्रॉब्लम के लिए sliding window. I am not sure ये सब चीज़ें कोई बताता है या तो कहीं एडिटोरियल में दिया भी होगा, बट मेरे हिसाब से ये चीज़ें पता होनी चाहिए आपको, क्योंकि प्रॉब्लम देख के सबसे पहले sliding window ही आया होगा आपके मन में, मेरे मन में भी वही आया था, बट क्यों ये फेल करेगा या क्यों दिक्कत आएगी इसको इम्प्लीमेंट करने में, वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो एक बार देखते हैं, याद करो sliding window में क्या करते थे, दो पॉइंटर लेते थे, आई पॉइंटर और जे पॉइंटर ले लिया, ठीक है। और याद करो आउटपुट इसका क्या था, इसका आउटपुट ये था ना, L double E T C था, ठीक है, फाइव लेंथ का सबस्ट्रिंग। तो चलो मान के चलते हैं ना कि जे अभी हमारा यहाँ पर है और हमें मैक्सिमम लेंथ मिल चुका है, ठीक है, जिसका फाइव है लेंथ अभी। तो sliding window में याद करो क्या करते थे, जे आगे बढ़ता था तो ठीक है, जे को आगे बढ़ाया मैंने। और याद करो इस विंडो में ई का एक ही वॉवल दिख रहा है मुझे, ई, जिसका काउंट कितना है, दो है। अभी जे जब यहाँ पर आया तो देखो एक ओ आ गया जिसका काउंट है वन। अब देखो ई, अब इस विंडो में, अब ये जो विंडो है, ध्यान दो इस विंडो पे, इस विंडो पे एक वा, दो वावल्स हैं, एक तो ई है एक तो ओ है। तो ई का काउंट तो इवन है, ठीक है, ओ का काउंट लेकिन ऑड दिख रहा है मुझे, ठीक है। अब देखो ऑड जब दिख रहा है तो इस केस में मैं विंडो श्रिंक कैसे करूँ, मतलब how do I shrink the window. अगर आप जे को भी आगे बढ़ा देते हो तो देखो कोई फ़ायदा हुआ नहीं, अभी भी ओ का काउंट वन है, ठीक है। तो और अगर आप ई आई को आगे बढ़ाते हो तब भी कोई फ़ायदा नहीं है अभी के लिए, ठीक है, क्योंकि अगर आपने आई को आगे बढ़ाने लग गए तो देखो आई वापस से मान लेते हैं यहाँ पर आप ले गए तो ई का काउंट देखो अब वन हो चुका है, तो जो मेरा इवन था वो भी चला गया हाथ से मेरे, ठीक है। तो यहाँ पर कन्फ्यूजन यही है, है ना, कि भाई आपको जो विंडो श्रिंक का जो लॉजिक है, विंडो श्रिंक लॉजिक जो है वो स्टैंडर्ड sliding window को फॉलो नहीं कर रहा है, क्योंकि आपको पता ही नहीं ना अब अब ये श्रिंक किधर से किया जाए, आई को एज श्रिंक करें या फिर जे को बढ़ाते चलें, कोई इसकी गारंटी ही नहीं है कि आपको सही आंसर मिलेगा। तो sliding window का जो स्टैंडर्ड श्रिंकिंग लॉजिक होता है वो इस पर काम ही नहीं करेगा। आप ट्राई करके देख लो, आपका आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कि आई को कब बढ़ाऊँ और कब रोकूँ, ठीक है। तो इसीलिए sliding window फंसेगा। देखो तरीका है sliding window से भी, बट वो स्टैंडर्ड sliding window का प्रॉब्लम नहीं होगा, वो ज़बरदस्ती का ब्रूट फोर्स होगा, ठीक है। तो वो एक सही अप्रोच नहीं होगा। तो sliding window का स्टैंडर्ड जो टेम्पलेट है उस पर ये फॉल नहीं कर रहा है, इसीलिए sliding window is not feasible for this problem, ठीक है। तो अब आते हैं कि भाई फिर कैसे अप्रोच लेंगे ऐसे प्रॉब्लम को, ऐसे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, है ना। एकदम ग्राउंड लेवल से आ, इसको बिल्ड करते हैं और मल्टीपल अप्रोचेस से सीखेंगे इसको। तो देखो सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच जो मेरे मन में ये आया, आ, मैंने ये एग्जांपल लिया, थोड़ा छोटा एग्जांपल लिया है, ज़ीरो वन टू थ्री इसका इंडेक्सिंग कर देते हैं। देखो मान के चलते हैं अभी आप इंडेक्स नंबर आई पर हो, ज़ीरो पर हो, ठीक है। Index number I is equal to zero पर हो। आपको यही पता करना है ना कि काउंट कितना है Vowels का, ठीक है। काउंट अगर ऑड है तो हमें उसे ध्यान में नहीं देना है, अगर काउंट इवन है तो हमारे लिए वैलिड होगा वो, है ना। Vowels का काउंट इवन होना चाहिए। तो हमारे पास पाँच ही Vowels है, तो एक क्यों ना एक अरे ले ले, ठीक है, पाँच साइज़ का कुछ भी ले सकते हो, मैप या जो भी आपको लेना है। Zero one two three फोर, पाँच साइज़ का मैंने अरे ले लिया। ये ए को रिप्रेजेंट करेगा, ये आई को, ये ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो अभी देखो स्टार्टिंग में तो सबकी वैल्यू ज़ीरो रहेगी, ठीक है। जैसे ही मैं index I is equal to zero पर आया, ठीक है, तो मैंने देखा कि index I is equal to zero पर ई है, है ना, तो मैंने वावल का काउंट बढ़ा दिया। ई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इंडेक्स नंबर वन जो है वो ई को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मैंने इसका काउंट बढ़ा दिया, ठीक है। और सिंस देखा है तो आपको काउंट से भी मतलब नहीं है, आपको ये पता करना कि ऑड काउंट है या इवन काउंट है। तो जो भी काउंट निकल कर आता है उसको मॉड्यूलो टू ले लेंगे। मॉड्यूलो टू लेने पर अगर वो ज़ीरो आ गया मतलब वो इवन काउंट था, अगर ज़ीरो नहीं आया तो मतलब वो ऑड काउंट था। तो जो भी काउंट निकल कर आ रहा है, जैसे अभी इसका काउंट वन है तो वन मॉड्यूलो टू कर देते हैं तो वन आ जाएगा वापस, मतलब ये ऑड काउंट है, है ना। ज़ीरो होता तब इवन काउंट होता। तो मैंने इसका काउंट, ई का काउंट वन था, वन मॉड्यूलो टू कर दिया तो यहाँ पर वन आ गया, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो यहाँ पर, ऑब्वियस सी बात है ये एक वैलिड सब स्ट्रिंग नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें एक ही वावल है और वो भी ऑड नंबर ऑफ टाइम्स आया हुआ है, ठीक है। अब ओके, अब I is equal to one पर आते हैं। ये I is equal to zero पर था, ये I is equal to one पर था। वन पर भी मैं सेम अरे बना लेता हूँ, दो तीन चार, zero one two three four A E I O U, okay. अभी index I is equal to one पर जब मेरा आई गया तो एल है ना वहाँ पर, तो एल तो एक कॉन्सोनेंट है तो इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, राइट, क्योंकि एल के लिए कुछ है ही नहीं यहाँ पर मेरे लिए, है ना, सिर्फ ए ई आई ओ यू के लिए है। ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, इसमें कोई चेंज नहीं आया, ओके। अब एक चीज़ ध्यान दो यहाँ पर, I is equal to, sorry हाँ, आई इज़ इक्वल टू अब टू पर आ जाएंगे, ठीक है। आई इज़ इक्वल टू यहाँ पर आ गए, तो मुझे एक और ई दिखा है, तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, यहाँ पर इसको मैं अपडेट करूँगा, zero one two three four A E I O U, ठीक है। मुझे एक और ई दिख गया ना यहाँ पर, तो मैं क्या करूँगा, अ, अभी जो भी इसका काउंट है वन, उसमें प्लस वन करूँगा, उसमें मॉड्यूलो टू कर दूँगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो one plus one modulo two कितना, ज़ीरो आ जाएगा, इसका ये ज़ीरो हो गया, ठीक है, बाकी भी ज़ीरो हो गए। अब देखो इसको ध्यान देना यहाँ पर, और सिर्फ ज़ीरो ज़ीरो है ना, याद करो last time zero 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 आपने देखा था कहीं पर, मतलब इसको अगर आप स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दोगे, इसका स्टेट कुछ ऐसा दिख रहा होगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो, है ना। और इसका भी लिख देता हूँ स्ट्रिंग के फॉर्म में ताकि आसानी हो, ज़ीरो, ठीक है। ये क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये क्या है, स्टार्टिंग में तो ज़ीरो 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 ही था, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, आपने यहाँ पर देखा कि ये पाँच बार ज़ीरो है, ये पाँच बार ज़ीरो मतलब ये वाला अरे आपने पास्ट में देख रखा होगा कहीं ना कहीं, देखो देख रखा है, ये रहा यहाँ पर, ठीक है।
और इसका मतलब पता है क्या हुआ? क्लियर कट इसका ये मतलब है कि देखो इन यहाँ पर स्टार्टिंग में सारे ज़ीरो काउंट थे, दोबारा सारे ज़ीरो काउंट हो गए, मतलब पक्का इवन नंबर ऑफ Vowels दिखे हैं मुझे, है ना, इस इंडेक्स के दौरान। इंडेक्स नंबर टू और ये इंडेक्स इसको माइनस वन मान लेते हैं क्योंकि ये तो एकदम स्टार्टिंग फॉर्म है, है ना। तो इंडेक्स माइनस वन के बीच में इसका मतलब क्या हुआ कि ये इंडेक्स माइनस वन अगर मैं मानूँ, ये पॉइंट यहाँ पर है और अभी मैं इंडेक्स टू पर खड़ा हूँ, इसका मतलब क्या हुआ कि इतने पार्ट का जो स्ट्रिंग है, है ना, वो उसमें इवन नंबर ऑफ Vowels रहे होंगे, तभी तो वापस से ज़ीरो आ गया। ये देखो सेम स्टेट में दोबारा आ गए हम लोग, है ना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें एक वैलिड सबस्ट्रिंग मिला है, तो हम अपने रिजल्ट को अपडेट कर देते हैं। स्टार्टिंग में रिजल्ट लेंथ कितना था, ज़ीरो था, बट अभी मुझे क्या दिखा है, करंटली मैं इंडेक्स नंबर टू पर हूँ, ठीक है। और लास्ट टाइम मुझे सेम स्टेट कब दिखा था, लास्ट टाइम मुझे same state index number minus one पे दिखा था, है ना। तो एक काम करते हैं, मैप में स्टोर कर लेंगे इसको कि हमारा जो स्टेट था लास्ट टाइम मुझे कब दिखा था। तो अरे को तो स्टोर नहीं करेंगे मैप में, इससे स्टेट को मैं स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दूँगा ताकि मैप में आसानी से स्टोर कर सकूँ। तो इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया तो ज़ीरो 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 ज़ीरो, मैं इसको स्टार्टिंग स्टेट है तो माइनस वन इंडेक्स पे डाल देता हूँ। उसके बाद मुझे ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो दिखा था, ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो, ये मुझे इंडेक्स नंबर ज़ीरो पर दिखा था। फिर मुझे यहाँ पर भी ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो दोबारा भी दिखा था, है ना। फिर यहाँ पर देखो पाँच ज़ीरो दोबारा दिखा है मुझे, तो मैं चेक मारूँगा कि पाँच ज़ीरो मुझे लास्ट टाइम मैप में कब दिखा था, इंडेक्स नंबर माइनस वन पे दिखा था, तो मैं मैप से निकाल लूँगा M P of zero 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 zero, current state जो है मेरा ये वाला, ठीक है। अब दोनों को माइनस करेंगे तो मुझे लेंथ निकल कर आ जाएगा, सबस्ट्रिंग का लेंथ क्या है, क्योंकि ये भी इंडेक्स है ये भी इंडेक्स है, राइट। तो टू माइनस इसका माइनस वन था इंडेक्स, कितना हो गया, तीन हो गया। सही बात है, देखो इसका लेंथ तीन है, ठीक है। और इस तरह का सिमिलर प्रॉब्लम्स आपने बना रखा है पास्ट में, ठीक है, अपने पास्ट में सिमिलर प्रॉब्लम बना रखा है पास्ट में। पता है कैसा प्रॉब्लम क्या था, सिमिलर प्रॉब्लम क्या था कि find the longest sub array जिसका सम इक्वल टू ज़ीरो है। ऑलमोस्ट ये एकदम सेम क्वेश्चन है, ठीक है। जिन लोगों ने बना रखा होगा वो समझ गए होंगे और वो वीडियो पॉज करके इसको सॉल्व भी कर सकते हैं अभी तुरंत, ठीक है। बट यहाँ ये मैंने intuition फिर ऐसे बिल्ड किया ना, ब्रेक कर करके प्रॉब्लम को। तो यहाँ पर हमें एक लेंथ क्या मिला, तीन मिला है। अभी देखना, अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आएगा। और हाँ, यहाँ पर भी आप सेम कैलकुलेशन ज़रूर से करना, क्योंकि देखो ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो आपको दोबारा यहाँ पर दिखा है और यहाँ पर भी दिखा था आपको, राइट। तो यहाँ इंडेक्स नंबर वन है, माइनस है, ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो अपना लास्ट कहाँ दिखा था आपको, ज़ीरो में दिखा था, तो one minus zero that is one, यानी कि मैक्सिमम लेंथ स्टार्टिंग में वन रहा होगा, ठीक है। और वो, वो, वो सबस्ट्रिंग कौन है, ये खुद एल है, क्योंकि इसमें देखो कोई भी वावल नहीं है, तो ऑब्वियस है वो इवन नंबर ऑफ टाइम्स है, ठीक है। उसके बाद मुझे दोबारा पाँच ज़ीरो दिखा था, तब मैंने अपडेट कर दिया था इसको, आंसर को, index number two minus minus of one that is three, तो मैंने रिजल्ट को अपडेट करके थ्री कर दिया। मतलब मुझे अभी तक बेस्ट सबस्ट्रिंग यही दिखा है, ये वाला, ठीक है, ई एल ई। अब देखो इंटरेस्टिंग हो जाएगा प्रॉब्लम, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे प्रॉब्लम का। इंडेक्स नंबर थ्री में जब हम लोग आएंगे, zero one two three four A E I O U. अभी देखो सारे ज़ीरो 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 थे ना, ये रहा यहाँ पर सारे ज़ीरो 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 थे। अब देखो दोबारा से मुझे ई दिखा है, मैं अभी इंडेक्स नंबर थ्री पर हूँ, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है ई को मैं यहाँ पर काउंट करूँगा और मॉड्यूलो टू ले लूँगा तो वापस से वन ही आ जाएगा। तो काउंट मॉड्यूलो टू कितना आ गया, वन आ गया। तो अब देखो देखते हैं इसका स्टेट क्या है, zero one triple zero, zero one triple zero. क्या ये स्टेट मैंने पास्ट में देख रखा है? और देखा है तो कब देखा था, मैप में देखते हैं। Yes, zero one triple zero मैंने, मैंने ये पास देख रखा है और वो इंडेक्स नंबर ज़ीरो में मैंने देखा था, ठीक है। तो लेंथ निकालते हैं, करंट इंडेक्स क्या है, थ्री है, माइनस पास्ट में मैंने इसको इंडेक्स नंबर ज़ीरो पे देखा था, तो लेंथ कितना हो गया, ज़ीरो वन नहीं ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो हमने, हाँ ठीक है। तो इसका लेंथ कितना आ गया, तीन आ गया। और वो लेंथ कौन सा है देखो तो ध्यान दो, वो लेंथ ये वाला है, ये देखो, ठीक है। देखो इंडेक्स नंबर ज़ीरो में पास्ट में मुझे ये दिखा था ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो, और अभी मुझे दोबारा से दिखा है, ठीक है। करंट इंडेक्स थ्री पर दिखा है, तो थ्री माइनस ज़ीरो मैंने किया तो लेंथ तीन निकल आया, और वो इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इस वाले सबस्ट्रिंग को। तो ऑब्वियसली मेरा लेंथ रिजल्ट का लेंथ ऑलरेडी थ्री है, तो मैं अपडेट नहीं करूँगा, थ्री का थ्री रहेगा मेरा आंसर। तो बेस्ट आंसर मेरा थ्री है, लॉन्गेस्ट सबस्ट्रिंग जिसमें वावल का काउंट इवन है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। तो देखा है तो बड़ा सिंपल सा प्रॉब्लम था, इसको और थोड़ा सा बेटर करेंगे इस अप्रोच को, बट ये अप्रोच आपको अच्छे समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि आपको कुछ करना नहीं है, बस काउंट मेंटेन करके रखना है और उस काउंट को आप एक स्टेट में कन्वर्ट कर दो और उस स्टेट को मैप में स्टोर करते जाओ और देखो कि पास्ट में आपने उस स्टेट को कब देखा है। अगर देख रखा है तो आराम से आप लेंथ निकाल सकते हो, है ना। करंट इंडेक्स माइनस पास्ट में आपने उस स्टेट को किस इंडेक्स में देखा था, दोनों को माइनस करोगे तो लेंथ निकल आएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो चलो इसका कोड करते हैं और टाइम और स्पेस कम्प्लीटली वहीं पर देख लेंगे। उसके बाद उसी कोड को, सेम कोड को थोड़ा सा और इम्प्रूव करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। तो चलो जल्दी से सबसे पहले अपने पहले अप्रोच से कोड कर लेते हैं। याद करो मैंने बोला था मैप एक रखेंगे जो कि हर स्टेट स्ट्रिंग के फॉर्मेट में किस इंडेक्स में मुझे मिला था वो यहाँ स्टोर करेंगे। यहाँ तक क्लियर है। और मैंने बोला था कि एक वेक्टर ऑफ, मतलब एक कैरेक्टर एरे ले लेते हैं, मतलब वेक्टर ले लेते हैं जिसका साइज़ फाइव रखेंगे हम लोग, जो वॉवेल काउंट को बताएगा, या तो स्टेट बोल सकते हो, जो भी आप इसको नाम देना चाहो। स्टेट इसका साइज़ फाइव रहेगा, स्टार्टिंग में सब ज़ीरो है। ये किसको किसको रिप्रेजेंट करेगा, ए ई आई ओ यू, है ना, हर एक इंडेक्स इन वॉवेल्स को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। और देखो स्ट्रिंग मेरा जो अभी देखो इसमें सारे ज़ीरो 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 हैं, right, zero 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 zero, पांचों वैल्यू ज़ीरो है अभी। तो मेरा जो करंट स्टेट होगा वो कुछ ऐसा होगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है। और मैं मैप में इसको डाल देता हूँ कि मेरा जो करंट स्टेट है वो मुझे इंडेक्स नंबर माइनस वन पे दिखा है, क्योंकि अभी जस्ट हमने स्टार्ट किया है, राइट, ठीक है। इंट मेरा जो रिजल्ट होगा अभी इसका लेंथ ज़ीरो रखता हूँ। For int I is equal to zero से स्टार्ट करते हैं, I is less than S dot length आई प्लस प्लस। यहाँ तक क्लियर है? ओके, तो सबसे पहले मैंने क्या बोला आपको कि अगर मेरा S of I is equal to is equal to A हुआ, ठीक है, तो ऑब्वियस है वॉवेल काउंट जो होगा मेरा, या फिर इसका नाम स्टेट दे दो, स्टेट ऑफ जीरोथ इंडेक्स ए को रिप्रेजेंट कर रहा था, ठीक है, will be equal to state of zero में जो भी वैल्यू है ऑलरेडी इसमें प्लस वन करेंगे, और मॉड्यूलो टू क्यों कर रहे हैं, बस मुझे ऑड या इवन नहीं पता करना है, दैट्स इट, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं हुआ, एल्स इफ अगर मेरा sorry S of I is equal to is equal to E हुआ, तो स्टेट ऑफ वन में विद सेम चीज़ करेंगे, state of one plus one modulo two, ठीक है। सिमिलरली हम करेंगे आई ओ और यू के लिए सेम चीज़ करेंगे, है ना। तो बस मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, बाकी के लिए एडिट कर लेंगे। ए ई आई ओ यू, ठीक है, यहाँ पर ए हो गया, ई हो गया। अगर आई होता तो इंडेक्स नंबर टू पर करते हैं, अगर ओ होता तो इंडेक्स नंबर थ्री के लिए करते हैं, अगर ये ओ है ना, और अगर यू के लिए होता तो इंडेक्स नंबर फोर के लिए करते हैं। यहाँ तक क्लियर है? ओके, अब ऑब्वियस सी बात है, अब सिंस मैंने स्टेट में चेंज किया है अभी, तो करंट स्टेट क्या बनेगा वो देख लेते हैं। स्ट्रिंग कर इज इक्वल टू, अभी एम्प्टी रखते हैं इसको, फॉर इंट, नहीं इस नया बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, करंट स्टेट मेरा चेंज हो जाएगा। करंट जो मेरा था करंट स्टेट उसको मैंने अभी ब्लैंक कर दिया, करंट स्टेट को बना लेते हैं, J is equal to zero, J is less than five, J plus plus, ठीक है। Current state plus sorry plus is equal to to underscore string, जो भी मेरा है स्टेट ऑफ आई, ठीक है। स्टेट में ज़ीरो है तो ज़ीरो चला जाएगा, वन है तो वन चला जाएगा, एंड सो ऑन। तो मतलब ये कुछ ऐसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा एंड सो ऑन, जो भी है, जो भी मेरा स्टेट होगा। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब बस मुझे यही देखना कि क्या ये स्टेट मैंने पास्ट में दे रख, देख रखा है। If M P dot find current state is not equal to M P dot end, ठीक है, मतलब मैं अगर पास्ट में मैंने ये स्टेट देख रखा है तो obviously result will be equal to maximum of already जो रिजल्ट है और आई माइनस पास्ट में मैंने इस करंट स्टेट को किस इंडेक्स पे देखा था, तो मुझे लेंथ मिल जाएगा यहाँ से। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब ये स्टेट मैंने पहली बार देखा है, तो इसका इंडेक्स अपडेट कर दो कि मुझे आई इंडेक्स पे ये स्टेट दिखा था। यहाँ तक क्लियर है। लास्ट में मैं क्या करूँगा, रिटर्न रिजल्ट कर दूंगा। Okay, I think this should work, let's see. पहले रन करके देख लेते हैं। We should be able to pass all the test cases. Spelling कहीं पर गलत है, यहाँ पर करंट स्टेट होगा।
To string state of I, क्या गड़बड़ है यहाँ पर? अच्छा यहाँ पर जे होगा ना, जे पॉइंटर होगा, सॉरी। इंडीड यस, सबमिट करके देखते हैं। We should be able to pass all the test cases. Time complexity देखो ओ ऑफ एन ही है, क्योंकि एस पे मैं एक बार इटरेट मार रहा हूँ यहाँ पर, है ना। Indeed we have pass all the test cases. तो ओ ऑफ एन तो यहाँ पर लग रहा है, और यहाँ पर जो फॉर लूप है ना, ये देखो ध्यान दो, ये फाइव कोई कांस्टेंट है, राइट, ओ ऑफ वन लगेगा यहाँ पर, ठीक है। तो देखा, और ये अनऑर्डर्ड मैप है तो कांस्टेंट टाइम लगता है C++ में, तो I think O of N ही है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, लेकिन हाँ हमने यहाँ पर स्पेस लिया है, मैप लिया है, ओके। तो अब देखते हैं फर्दर इसी कोड को थोड़ा और क्लीन कैसे कर सकते हैं, ओके। तो अब देखो थोड़ा सा डिफरेंट वे में करते हैं इसी को, सेम कोड ही होगा, बस हल्का सा एक चेंज करेंगे। ऐसा कुछ नहीं कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में कोई इंप्रूवमेंट है, कोड एकदम सेम है, बट हल्का सा एक चीज़ जो आप ट्राई कर सकते थे। याद करो इससे पहले हम लोग कैसे काउंट मेंटेन कर रहे थे, ये हमारा वॉवल का काउंट वाला अरे था, ठीक है। जैसे ही ई मुझे दिखता था तो मैं ई का काउंट वन करता था और उसको मॉड्यूलो टू कर देता था, ताकि बस मुझे इतना पता चल सके कि वो इवन है या ऑड है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, जैसे ई का काउंट अभी वन हुआ ना, तो ठीक है, अभी यहाँ पर ऑलरेडी ज़ीरो था, ठीक है, तो ज़ीरो है और अभी ई मुझे एक और दिखा है तो ज़ीरो ज़ॉर वन कर देंगे, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ॉर वन क्या होता है, वन होता तो वहाँ पर वन, वन आ गया। अभी ये तो एल है तो ये कॉन्सोनेंट है, इसको इग्नोर मारते हैं। फिर ई आया देखो दोबारा, तो याद करो ई का काउंट ऑलरेडी वन था, उसमें मैं दोबारा से अभी एक और ई दिखा तो एक बार और ज़ॉर ले लिया, तो देखो ज़ीरो ज़ॉर वन ज़ॉर वन क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, वापस से ही ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप ऐसे भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि आप काउंट को प्लस वन प्लस वन करते करते उसको मॉड्यूलो टू लेते रहो। आपको अल्टीमेटली यही पता करना है ना कि भाई इवन है या ऑड है। अगर इवन नंबर ऑफ टाइम्स आया है तो ज़ॉर होके वो ऑब्वियस है ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सेम नंबर को अगर आप even number of times XOR करते हो तो ज़ीरो आ जाता है, कैंसिल आउट हो जाते हैं वो। तो सेम चीज़ अब यहाँ पर भी कर सकते हो, ठीक है। तो वापस से ई देखो यहाँ पर ज़ीरो हो गया। फिर दोबारा जब ई मुझे दिखा तो दोबारा मैंने ज़ॉर किया उसको, ई के पोजीशन पे अभी ज़ीरो रखा हुआ है, है ना, तो ज़ीरो ज़ॉर वन, वन बचेगा क्योंकि ये दोनों कैंसिल, यहाँ पर वन आ गया, तो अब यहाँ पर वन आ गया। यहाँ तक क्लियर है। तो मैं बोल रहा हूँ बस थोड़ा सा चेंज था कि प्लस वन मॉड्यूलो टू के बजाय आप यहाँ पर ज़ॉर भी यूज़ कर सकते थे, है ना, क्योंकि इवन नंबर ऑफ टाइम्स कोई भी चीज़ को ज़ॉर करते हैं तो वो ज़ीरो हो जाता है, और ज़ीरो है मतलब इवन नंबर ऑफ टाइम्स आया है, और ज़ीरो नहीं है मतलब वो ऑड नंबर ऑफ टाइम्स आया है। यहाँ तक क्लियर है। तो सेम कोड को हल्का सा मॉडिफाई करते हैं, आ, ये ज़ॉर की मदद से इसको सॉल्व करते हैं। उसके बाद फर्दर एक और स्लाइड चेंज करके हम सेम प्रॉब्लम को और भी अच्छे तरीके से सॉल्व करेंगे। तो चलो अब सेकंड वाले से कर लेते हैं, सब कुछ सेम रहेगा, बस याद करो ये प्लस वन मॉड्यूलो टू करने की ज़रूरत नहीं है ना, तो इनको मैं हटा देता हूँ, बस यहाँ पर जो भी होगा उसको ज़ॉर वन कर दो, है ना। यहाँ पर ज़ॉर वन कर दिया, ज़ॉर वन कर दिया, ज़ॉर वन कर दिया, ज़ॉर वन कर दिया, और मॉड्यूलो वॉड्यूलो की ज़रूरत ही नहीं है, है ना, क्योंकि XOR will take care of it. अगर इवन नंबर ऑफ टाइम्स है तो वो ज़ीरो हो जाएगा, ऑड नंबर ऑफ टाइम्स है तो वन हो जाएगा। ठीक है, रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes, submit करके देखते हैं। यहाँ पर भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सेम है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सेम है। अब इसको फर्दर और भी क्लीन किया जा सकता है, तो अब हम वहाँ पर आते हैं, वो मेरा लास्ट अप्रोच होगा, लास्ट तरीका होगा, उसके बाद इस प्रॉब्लम को फिनिश करते हैं। अब देखो थोड़ा सा और क्लीन कर सकते हैं इस इस अप्रोच को, है ना, स्लाइट इंप्रूवमेंट और क्या कर सकते हो। देखो ध्यान देना, याद करो हम मैं हम हमेशा वावल काउंट ले रहे थे, एक अरे ले रहे थे, उसको फिर स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते थे, zero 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 ऐसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके मैप में स्टोर करते थे। तो मेरा पॉइंट क्या है कि ये स्ट्रिंग एक अरे बनाना फिर उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने का, ये करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप नॉर्मल एक इंटीजर ले सकते हो, ये स्ट्रिंग विंग ना लेके आप नॉर्मल एक इंटीजर ले लो, उसका नाम मास्क रख लो, ठीक है, जिसकी स्टार्टिंग वैल्यू ज़ीरो होगी। अब ज़ीरो को बाइनरी में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, zero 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 and so on, ठीक है, ठीक है, ज़ीरो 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 मान, अभी मैं सिर्फ पाँच बिट आपको दिखा रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर और भी ज़ीरोज़ होंगे लेफ्ट साइड में। तो देखो मैं क्या करूँगा, ये अरे वरे लेने की ज़रूरत ही नहीं है, मैं सिंपली एक मास्क लूँगा, ठीक है, मास्क, उसका इनिशियल वैल्यू ज़ीरो रखूँगा, इंटीजर है तो बाइनरी में कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा वो ज़ीरो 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 ज़ीरो, और यहाँ पर लेफ्ट साइड भी ज़ीरो बहुत सारे हो सकते हैं, है ना। तो मैं सिर्फ पाँच बिट ही दिखा रहा हूँ। अब देखो मेरा एग्जाम्पल है ये ई एल डबल ई, जैसे ही मुझे ई दिखा तो पता है मैं क्या करूँगा, और बाइनरी में क्या होता है, राइट से लेफ्ट रीड करते हैं ना, ये जीरोथ बिट ये होता है, ये फर्स्ट बिट, ये सेकंड बिट, ये थर्ड बिट, ये फोर्थ बिट, ठीक है। तो मैं इसको ए मानूंगा, ये ई मानूंगा, ये आईथ बिट, ये ओ के लिए बिट होगा, ये यू के लिए बिट होगा। तो जैसे ही मुझे ई दिखा तो मैं क्या करूँगा, ई जिस बिट को रिप्रेजेंट कर रहा है उस बिट को मुझे वन सेट करना है, ठीक है। वन सेट आई मीन इस मतलब इस वाले बिट में मुझे चेंजेस करना है। तो अभी ई मुझे पहली बार दिखा है, राइट, तो इसका मतलब मुझे इसको वन करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, वन को लेफ़्ट शिफ्ट करूँगा, ये ई है ना, तो एक बार लेफ़्ट शिफ्ट मारूंगा, ठीक है, वन को एक बार लेफ़्ट शिफ्ट मारूंगा, तो वन को मैंने लिया, एक बार लेफ़्ट शिफ्ट मारूंगा तो हो जाएगा zero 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 one zero हो जाएगा, ज़ीरो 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 वन ज़ीरो, और दोनों का ज़ॉर ले लूँगा, ठीक है, इन दोनों का ज़ॉर ले लिया, तो देखो क्या हो जाएगा, zero one zero zero zero. अब देखो ये मेरा करंट स्टेट है, ठीक है, और ये करंट स्टेट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि मेरे पास जो वावल है वो ई है, अभी ई है वावल, और वो एक ही बार आया है, तभी तो यहाँ पर वन है ना, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, अब मुझे दोबारा से अभी दिखा एल, तो ये तो मेरा कॉन्सोनेंट है, तो कॉन्सोनेंट के केस में मुझे कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब आया मुझे यहाँ पर ई दोबारा दिख गया, ठीक है। तो ई के केस में मैंने क्या बोला था कि जब भी ई आएगा तो मैं वन को लेफ्ट शिफ्ट मारूंगा एक बार और ज़ॉर ले लूँगा, तो मतलब ट्रिपल ज़ीरो वन ज़ीरो से ज़ॉर लेना पड़ेगा, वन ज़ीरो से जोर लेना पड़ेगा। जोर लिया मैंने दोबारा से, zero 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 आ गया। इसका मतलब समझे क्या हुआ कि भाई ये देखो ज़ीरो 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 हो चुका है, मतलब सारे वॉवल्स मेरे इवन नंबर ऑफ टाइम्स हैं, क्योंकि जोर लिया है, दो बार ई आया है, तो पहले वन हुआ था और अभी दोबारा वन से जोर हुआ तो ज़ीरो हो गया। ठीक है, सेम वही वाला दिमाग लगा रहे हैं जो इससे पहले हमने किया था, ये वाला सेम वही दिमाग लगा रहे हैं, बस यहाँ पर अरे के बजाय हम नॉर्मल एक वेरिएबल से अपना काम चला ले रहे हैं। बाकी सेम लॉजिक होगा, मैप में स्टोर करेंगे स्टेट को। अब हमें मैप में स्ट्रिंग भी स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल मास्क का जो वैल्यू होगा ना वो स्टोर कर लेंगे कि वो हमने किस इंडेक्स में देखा है, दैट्स इट. और भी सिंप्लीफाई हो गया, बस ये कोड हमारा और सिंप्लीफाई हो गया और, और थोड़ा क्लीनर हो गया, है ना। बाकी सब कुछ सेम है, कुछ भी नया नहीं सिखाया मैंने इस वाले अप्रोच में। यहाँ तक क्लियर है? ओके, उसके बाद दोबारा एक ई दिखा मुझे, तो फिर से मैं वही करूँगा कि यहाँ पर zero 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 one zero से इसको जोर लूँगा, ठीक है, ज़ीरो वन ज़ीरो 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 आ गया। अब ट्रिपल ज़ीरो वन ज़ीरो मुझे पास्ट में अगर मैप में कहीं दिखा होगा तो मैं वही से फिर लेंथ निकाल लूँगा, जैसे मैंने प्रीवियस अप्रोचेज में निकाला था। तो सब कुछ सेम है, बस यहाँ पर अरे या स्ट्रिंग लेने के बजाय मैंने सिंपल एक मास्क नाम का वेरिएबल ले लिया और उसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन की मदद से मैं ये पता कर पा रहा हूँ कि कौन सा वॉवेल है और कौन सा वॉवेल नहीं है और कितनी बार है, ऑड है या इवन टाइम से। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अभी कोड करेंगे तो और भी क्लियर हो जाएगा। जल्दी से सेम स्टोरी को कोड में कन्वर्ट करते हैं और फिर इस प्रॉब्लम को फिनिश करते हैं। अब देखो अपने थर्ड अप्रोच से आते हैं। मैंने क्या बोला, कुछ ये कुछ वेक्टर वेक्टर लेने की ज़रूरत नहीं है ना, और यहाँ पर स्ट्रिंग करंट स्टेट एक स्ट्रिंग भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल मैं एक वेरिएबल लूँगा int mask is equal to zero, जिसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन कुछ ऐसा होगा, राइट, है ना। मैंने मास्क ले लिया, इसकी वैल्यू ज़ीरो है, और ये जो मास्क है ये मुझे पहली बार इंडेक्स नंबर वन पे दिखा था, तो इसलिए मैंने माइनस वन डाल दिया मैप में करके, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और उसके बाद ये सारी चीज़ें मैं हटा देता हूँ कि ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब मेरा कोई अरे है ही नहीं, मैं अरे ले ही नहीं रहा, जो भी करना मुझे मास्क से करना है, राइट। इसको को हटा देता हूँ मैं, इसको भी क्लीन कर देता हूँ, इसको भी क्लीन कर देता हूँ, ठीक है। और मुझे यहाँ पर भी इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, कोई स्टेट बनाने की ज़रूरत नहीं है, जो भी है मुझे मास्क से ही करना है। अब देखो ध्यान दो यहाँ पर, अगर ए याद करो ई जब था तो मैंने क्या किया था, मास्क की जो वैल्यू थी, ठीक है, उसमें मैं क्या डाल रहा था, मास्क को मैंने जोर कर रहा था। अब ये ई है ना, तो वन को लेफ्ट शिफ्ट कितने बार करेंगे, वन टाइम्स किया था हमने, ठीक है। और अगर वो मेरा ए है तो मास्क को मैं जोर करूँगा, वन को लेफ्ट शिफ्ट ज़ीरो टाइम्स करूँगा, ठीक है। Similarly mask is equal to mask को जोर करूँगा, वंस को left shift zero one two times कर दो, ठीक है। इसमें क्या होगा, mask is equal to mask को जोर कर दिया, वन को लेफ्ट शिफ्ट थ्री टाइम्स कर दिया, Mask is equal to mask को ज़ॉर कर दो, वन को लेफ्ट शिफ्ट फोर टाइम्स कर दिया। यहाँ तक क्लियर है? ओके, तो हम मेरा मास्क का वैल्यू निकल आया। अब बस मुझे इतना चेक करना है कि ये करंट मास्क का जो वैल्यू है, क्या ये मैंने पास्ट में देख रखा है? अगर देख रखा है तो बढ़िया है। Mask mask is equal to I and so on, सब कुछ सेम है ना, बस हमने यहाँ पर बस ये लॉजिक अलग कर दिया है, है ना। ज़ॉर बस निकालना है आपको, बस इतना ही तो पता करना कि इवन नंबर ऑफ टाइम्स है या ऑड नंबर ऑफ टाइम्स आया, ठीक है। एम पी, हाँ यहाँ पर स्ट्रिंग है ना, ये भी इंटीजर हो जाएगा। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes. देखो time complexity O of N है, बट एक चीज़ ध्यान दो, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी हमारा ओ ऑफ वन होगा। क्यों? क्योंकि मैप में देखो याद करो, हमारे पास पाँच मास्क को रिप्रेजेंट करने के लिए हम सिर्फ पाँच बिट चाहते हैं, राइट। तो अब देखो टोटल कितने स्टेट्स निकल कर आ सकते हैं इससे, हर, हर एक स्टेट ये में या तो ज़ीरो वैल्यू होगा या तो वन वैल्यू होगा, या तो ज़ीरो सेट होगा या तो वन सेट होगा। तो टू का पावर फाइव पॉसिबल स्टेट्स है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका टू का पावर फाइव स्पेस होगा, which is equal to O of thirty two, which is equal to O of one. तो स्पेस भी मेरा ओ ऑफ वन ही है, time complexity O of one है, तो बहुत ही अच्छा ही अप्रोच है हमारा, ठीक है। I hope I was able to help. कोई भी डाउट होता है raise it in the comment section, I try to help you out. ये भी सबमिट हो गया। See you in the next video, thank you.